सो हाय गाइस, स्वागत है आपका अपने Foundation class यूट्यूब चैनल में। गाइस आज हम लोग करने वाले हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो आपका साइंस शॉर्ट रिवीजन का क्वेश्चन है। तो ये हमारा साइंस क्वेश्चन का episode नंबर टू है और इसमें हम लोग करने वाले हैं पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स से कुछ रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर है, तो इसमें आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके board examination के लिए, ठीक है। तो इसलिए गाइस अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आता है प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर भी करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाता रहूँ। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पढ़ते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा, पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। छोटे छोटे वीडियोस में हम लोग हर छोटे छोटे वीडियोस में कॉन्सेप्ट को भी पढ़ेंगे और क्वेश्चन पे डिस्कशन करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपको जैसा दिख रहा है, the elements of the second period of the periodic table are given below. तो देखिए सेकेंड पीरियड की बात कर रहे हैं। पीरियोडिक टेबल में जो पीरियड्स होते हैं वो कैसे रहते हैं, इस तरह से हॉरिजॉन्टल रॉज में रहते हैं। तो ये ये हो गया फर्स्ट सेकंड, इस तरह से टोटल सेवन पीरियड्स है। तो उसमें हम लोग सेकेंड पीरियड की बात कर रहे हैं। तो सेकेंड पीरियड में हमारा कौन कौन एलिमेंट आ गया, lithium lithium beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. तो ये आपको दिख रहा होगा ये सेकेंड पीरियड के एलिमेंट है। तो इसमें आप क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, तो क्वेश्चन पूछ रहा है तो पहला नंबर में बोल रहा है कि give reason to explain why atomic radii decreases from lithium to fluorine. अब देखिए, और सेकंड क्वेश्चन जो बी नंबर में बोल रहा है identify the most metallic and second number में नॉन मेटेलिक एलिमेंट। तो बेसिकली इसका आंसर करते हैं और समझते हैं इसके कॉन्सेप्ट को, क्योंकि इससे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आते हैं, ठीक है ना। इस तरह से ये मॉडर्न पीरियोडिक टेबल से हमने आपको बताया था पढ़ाते समय कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका रीज़न क्या है, तो इसका रीज़न ये है कि देखिए हमने आपको बताया था ना कि जब ग्रुप में पीरियोडिक टेबल का ग्रुप में मतलब नीचे नीचे ऊपर से जब नीचे जाते हैं, जिसको ग्रुप कहते हैं, टोटल एटीन ग्रुप्स में बटे हुए, तो ऊपर जब ग्रुप में ऊपर से नीचे की ओर जाते हैं तो उसका एटॉमिक रेडियाई क्या होता है, इंक्रीज होता है, है कि नहीं। ऊपर वाला का छोटा, फिर नीचे वाला का उससे बड़ा, फिर उसके नीचे वाले का उससे बड़ा, इस तरह से मतलब जो सबसे डाउन में आता है ग्रुप में उसका साइज़ बढ़ता ही जाता है। ऊपर से अगर काउंट करें तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में रहता है अगर नीचे जाए। क्यों, तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमने आपको बताया था उसमें एडिशन ऑफ सेल हो रहा होता है, मतलब एक सेल का एडिशन हो जाता होगा कि जैसे कि अगर इसमें सिर्फ के सेल है तो जैसे ही नीचे ग्रुप में आएंगे तो उसमें फिर एल सेल जुड़ जाता है, माने सेल का एडिशन होने के कारण साइज बड़ा होता है। और हम लोग जानते हैं एटॉमिक रेडियाई किसको कहते हैं, एटॉमिक रेडियाई कहते हैं उसके न्यूक्लियस से जो सेंटर होता है किसी एटम के, उसके न्यूक्लियस सेंटर से उसके लास्ट सेल तक के रेडियस को मेजर करते हैं, उसी को कहते हैं एटॉमिक रेडियस, और उसी से उसका मेजरमेंट भी होता है। अब जो क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कहता है उसका एक्सप्लेन करना है क्यों लिथियम से फ्लोरीन तक जाते हैं तो उसका एटोम, एटॉमिक रेडियाई देखते ही घटता हुआ नजर आता है। अगर यहाँ लिथियम और यहाँ फ्लोरीन है पीरियड में तो उसका घटता हुआ क्यों नज़र आता है? क्योंकि ऐसा इसलिए होता है जबकि हम लोग जान रहे हैं कि लिथियम से जब हम लोग फ्लोरीन तक जा रहे हैं तो एटॉमिक, ये एटॉमिक नंबर तो बढ़ रहा है, तो मास भी तो ये आपका रेडियाई भी बढ़ना चाहिए, तो ऐसा नहीं होता है। क्यों? हमने आपको बताया था मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पढ़ाते इसमें जब पीरियोडिक टेबल के राइट ये लेफ्ट से, एक मिनट, हम लोग जब भी पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट की ओर जाते हैं तो उसका साइज जो होता है एटॉमिक साइज वो क्या करता है, डिक्रीज होता है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि हमारा जो लेफ्ट से राइट साइड में जाते हैं तो एटॉमिक नंबर तो बढ़ता ही है, साथ में उसका क्या होता है ना, कोई भी एटॉम का जब ये आपका एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है तो उसमें एडिशन ऑफ क्या हो रहा है, माने प्रोटॉन, प्रोटॉन बढ़ रहा है साथ साथ में, इलेक्ट्रॉन तो बढ़ ही रहा है लेकिन प्रोटॉन भी, यानी कि चार्ज भी बढ़ रहा है, उसका जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो एज कंपेयर ज़्यादा बढ़ रहा है, है कि नहीं? क्योंकि वहाँ पर कोई भी एडिशन नहीं हो रहा है सेल में। एटॉम का जैसे अगर सेकेंड पीरियड की बात करें तो वहाँ पर मान लीजिए अगर उसका सिर्फ प्रेजेंट है के और एल सेल, दो ही सेल है, तो उस तरह से उसका अगर आगे वाला भी एलिमेंट की बात करें तो उसके पास भी दो ही सेल है और साथ साथ में क्या हो रहा है, दो ही सेल है, लेकिन प्रोटॉन जो है हमारा उसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जा रहा है। तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने से क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन है उसको पुल करके रखेगा, और जिस और वही रीज़न है कि उसका एटॉमिक साइज क्या होता है, डिक्रीज होता जाता है। जैसे जैसे आप लोग जितना लेफ्ट से पीरियोडिक टेबल के लेफ्ट से राइट जितना जाइएगा आपको पता चलेगा कि उसका एटॉमिक रेडियाई डिक्रीज होता हुआ मिलता है। Because of क्यों, क्यों मिलता है ऐसा, due to its effective nuclear charge increases, that's why the atomic radii decreases from lithium to fluorine. ठीक है, और इसका आंसर भी देख लेंगे हम लोग, थोड़ा हम आपको समझा दे रहे हैं, इसका जो रीज़न है मेन हम दे देते हैं। उसके बाद बोल रहा है identify the most metallic and non metallic element. देखिए इसको समझना जरूरी इसलिए था जो मैंने आपको बताया, क्योंकि इससे बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है, सिर्फ इसी तरह के नहीं और भी कई टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो इसी से सॉल्व होगा। अब सेकेंड नंबर को ही पढ़िए, आइडेंटिफाई द मोस्ट मेटेलिक, और सेकंड में बोला है नॉन मेटेलिक एलिमेंट। तो कैसे, तो देखिए आपको छोटा सा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि मेटेलिक किसको बोलते हैं। जो मेटेलिक में ज़्यादा टेंडेंसी क्या होती है, जैसे आप लोग सोडियम की बात करें तो इसमें देखते होंगे प्लस चार्ज बनता है, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, लूज़ करता है। यानी कि अगर सोडियम का जो हमारा एटॉमिक नंबर 11 है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 281, टू एट वन, यानी कि अपने ये लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन को लूज़ करता है और तो लूज़ करके वो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में आता है दो आठ में। तो जनरली प्लस चार्ज बनता है, तो इसका मतलब ये लूज़ करता है। तो हम लोग कैसे पता करेंगे यहाँ से कि यह मेटेलिक एलिमेंट इसमें सबसे मोस्ट जो मेटेलिक कैरेक्टर को कौन पोजेस कर रहा है इसमें। तो हम लोग देखिए अभी बात की है ना कि लिथियम अगर कुछ यहाँ आएगा लेफ्ट साइड में तो राइट साइड में कुछ फ्लोरीन और बीच बीच में ये सब है बेरिलियम, बोरोन, कार्बन, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग देखते हैं कि कौन मतलब अपना इलेक्ट्रॉन को लूज कर सकता है। जो लूज़ करेगा ईजिली, जो अपना इलेक्ट्रॉन को लूज़ करेगा वो मेटेलिक में काउंट किया जाएगा, है कि नहीं। तो अब देखिए लिथियम का जो हमारा है, लिथियम का उसका इलेक्ट्रॉन का हम लोग समझते हैं, उसका रेडियस समझते हैं, और फ्लोरीन का लास्ट वाले का, तब यहाँ से हमें समझ में आएगा। तो लिथियम और फ्लोरीन के बीच हम लोग कुछ कॉन्सेप्ट को समझते हैं। देखिए एक तो लेफ्ट से राइट की ओर जा रहे हैं, तो फ्लोरीन का जो हमारा क्या है, फ्लोरीन का साइज क्या होगा एज़ कंपेयर टू लिथियम की अगर बात करें, एटॉमिक रेडियस जो अभी बात की है, डिस्कस किए, तो इसका कुछ हमें जो इलेक्ट्रॉन उसका प्रेजेंट रहेगा न्यूक्लियस से थोड़ा दूर प्रेजेंट रहेगा, यस और नो लिथियम का एज़ कंपेयर टू फ्लोरीन, क्योंकि यहाँ इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है, है कि नहीं। यहाँ पे न्यूक्लियस पर चार्ज ज़्यादा प्रेजेंट है एज कंपेयर टू लिथियम, यानी कि ये आराम से इलेक्ट्रॉन को लूज नहीं कर पाएगा फ्लोरीन, क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन को स्ट्रांगली वहाँ से क्या कर सकते हैं, पुल करके रखेगा। लेकिन लिथियम के केस में ऐसा नहीं है, क्योंकि पीरियोडिक टेबल के ऐसे भी लेफ्ट साइड में आ रही है, राइट साइड में, और लेफ्ट से राइट जाते हैं तो धीरे धीरे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, एटॉमिक रेडिया घटता है। लेकिन यहाँ पर इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, लिथियम। ये आराम से इसका, क्योंकि एटॉमिक साइज है कंपेयर टू फ्लोरीन बड़ा है, और तो आराम से इसका वो इलेक्ट्रॉन को उतने अच्छे से होल्ड करके नहीं रख सकता और आराम से लूज़ कर देगा, यानी कि इसके पास मेटेलिक कैरेक्टर है। अब उसी तरह बात कर ले, इसका अपोजिट कर दीजिए नॉन मेटेलिक एलिमेंट, तो वो हो जाएगा फ्लोरीन, है कि नहीं। अब आंसर देख लीजिए इसका, तो ए नंबर में आपका जो बात की है वही इसका एक आंसर आप लोग एक लैंग्वेज वे में इसको लिख सकते हैं, हमने बुक में कॉपी में नोट कर सकते हैं। It is because nuclear charge increases due to increase in atomic number, therefore force of attraction between nucleus and valence electron increases effective, that is effective nuclear charge increases, hence atomic radii decreases from lithium to fluorine. हो गया। सेकंड का आंसर क्या है, most metallic element is lithium as it is can lose as it can lose electrons easily due to the larger atomic size. जो कॉन्सेप्ट डिस्कस किए बहुत ही इजी था ना। सेकंड नंबर में जो हमारा था क्वेश्चन कि most non non metallic element is fluorine because it can gain electrons easily due to the smallest atomic size. Yes, क्योंकि यार जो नॉन मेटेलिक का कैरेक्टर क्या है कि वो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, अगर एक लूज कर रहा है मेटल तो एक गेन करेगा, है कि नहीं, और गेन आराम से कर सकता है फ्लोरीन।
समझ पा रहे हो? तो अब एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, इसी में एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। इसको देखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये सब क्वेश्चन को जानो यार, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा board examination में, जब भी बैठोगे कॉन्फिडेंस मिलेगा ये सब क्वेश्चन करने से। तो एक क्वेश्चन और देखो, क्वेश्चन नंबर सेकंड जो हम लोग को दिख मिल दिख रहा होगा आपको, the element of the third period of the periodic table are given below. देखो ये ग्रुप है one two three four five six, ये हमारा दे दिया है ग्रुप, और नीचे पीरियड, थर्ड पीरियड की बात कर रहे हैं ना, पीरियड देख रहे हो, थर्ड पीरियड की बात कर रहे हैं जिसमें हमारा sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur और क्लोरीन है। तो यहाँ से बात फिर वही कर दिया, देखो वही कॉन्सेप्ट बोले ना, इससे बहुत सारा क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो सकता है अगर कॉन्सेप्ट को जानते हो। तो बोलता है which atom is bigger, sodium और मैग्नीशियम, और वाई एक्सप्लेन करना है। तो देखो अब पीरियड की बात करें तो पीरियड फिर तो वही बात आ गया ना, अब सोडियम ले लो और फिर यहाँ मैग्नीशियम ले लो। अब ये तो हो गया लेफ्ट साइड, अब इधर जा रहे हैं ना हम लोग राइट साइड, तो राइट साइड में इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है तो डेफिनेटली उसका रेडियाई घटता जाएगा राइट साइड जाएंगे जैसे, तो किसका रेडियाई बड़ा होगा? यस ऑफ कोर्स सोडियम का रेडियाई बड़ा होगा। कितना इजी क्वेश्चन था, एक कॉन्सेप्ट समझने से ये भी सॉल्व हो गया। तो सोडियम का रेडियाई बड़ा होगा और रीज़न क्या, वही रीज़न देना है। और सेकंड जो हमारा क्वेश्चन है, identify the most metallic and non metallic element in period third. फिर वही बात कर दिया तुम कि मेटेलिक और नॉन मेटेलिक, तो कौन सबसे ज़्यादा मेटेलिक होगा? तो जो हमारा लेफ्ट साइड में दिखेगा वो ज़्यादा मेटेलिक करेक्टर को पोजेस करेगा, यानी कि सोडियम, मैग्नीशियम ये सब की बात करें तो उसके पास मेटेलिक करेक्टर ज़्यादा होगा, यानी कि मैग्नीश सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम ये सब तो ऐसे भी मेटेलिक है भी, आप लोग भी जानते हैं। और नॉन मेटेलिक एलिमेंट इधर से कौन काउंट किया जाएगा? फास्फोरस, सल्फर, क्लोरीन। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज करके है, ठीक है, इसमें डायरेक्ट हम लोग उस पर नहीं जाएंगे, इस पर देखेंगे कि देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे सबका, सोडियम का, मैग्नीशियम का, एल्युमिनियम का, तो इसका कुछ लास्ट में आता है वन टू थ्री इस तरह कुछ आता है ना वैलेंस इलेक्ट्रॉन। और इधर जैसे जाएंगे सिलिकॉन तो हो गया आपका, क्या हो गया, ये हो गया मेटलॉइड में आ जाएगा आपका, तो इसका कुछ चार होता है वैलेंसी। फिर यहाँ से आपका फिर क्या होता है वैलेंसी अगर निकाले ऐसे तो लास्ट वाले सेल में इसका जो इलेक्ट्रॉन होगा फास्फोरस का, फिर यहाँ से ये पाँच हो जाएगा, ये छः हो जाएगा, सात है कि नहीं। ग्रुप में जैसे जैसे जितना जहाँ तक जाएंगे ये ग्रुप वही तो रिप्रेजेंट भी कर रहा है। यहाँ इसके पास सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो जिसके पास इलेक्ट्रॉन वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो हमारा लास्ट ऑर्बिट में जो सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगर वन है, टू है, थ्री है, तो ये सब क्या है मेटल में काउंट किए जाते हैं। फोर है तो वो समझ सकते हो दोनों का कैरेक्टर रखेगा, मेटल एंड नॉन मेटल, यानी कि ये मेटलॉइड हो गया। फाइव सिक्स सेवन एट ये सब आ रहा है तो वो नॉन मेटल का कैरेक्टर शो करता है।
ठीक है, एक बार आंसर देख लो इसका। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर में जो हमारा क्वेश्चन था कि कौन सा एटम बड़ा है, सोडियम या मैग्नीशियम, और रीज़न पूछ रहा था। तो sodium is bigger, bigger than magnesium as it has lesser nuclear charge, so there is less force of attraction between the nucleus and hence and valence electrons and less effective nuclear charge, it is therefore bigger in size. Yes. और सेकंड नंबर जो क्वेश्चन का आंसर है हमारा, sodium is the most metallic as it can lose electron easily due to the larger atomic size. Yes, magnesium से तो उसका साइज बड़ा होगा और आराम से इलेक्ट्रॉन को लूज कर सकता है। और इसी में जो हमारा क्वेश्चन सेकेंड था उसका आंसर देख लो एक बार। Chlorine is the most non metallic element because it can gain electrons easily due to its smallest atomic size. Yes, अब देखो इसमें पूछा था क्या, मोस्ट पूछा था ना, हाँ देखो क्वेश्चन में भी ध्यान देना, मोस्ट पूछा था तो मोस्ट मेटेलिक जब पूछेगा तो सोडियम हो गया, नॉन मेटेलिक पूछेगा तो क्लोरीन पीरियड इसमें। लेकिन पूछता कि मेटेलिक और नॉन मेटेलिक सिंपल पूछता तो हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन से भी निकाल सकते थे, है कि नहीं। ये सब कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो गाइस आपको बताइएगा वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ठीक है ना। और चैनल पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, बहुत ही ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलने वाला है हमारे चैनल से, ठीक है। और हो, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो, उसे भी बताओ, वो भी इस तरह क्वेश्चंस को जान पाए। और उसे तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, have a nice day, thanks for watching this video.